Fitness Business शुरू करने का एक एक स्टेप। आज के समय में लाइफस्टाइल और हेक्टिक शेड्यूल के चलते जिम की जरूरत बढ़ती जा रही है। यही वजह है कि यहाँ इंसान अपने दिन के कुछ घंटे गुजारकर दिन भर फ्रेश महसूस कर सकता है। आज के समय में हर कोई फिट दिखना और रहना चाहता है। इसके लिए उसे अपनी लाइफस्टाइल मेंटेन करने और स्वस्थ रहने की बहुत जरूरत है। पॉपुलेशन बढ़ने के साथ साथ लाइफस्टाइल में बीमारियां जैसे शुगर, ब्लड प्रेशर आदि भी बढ़ता जा रहा है। इन सब के अलावा मोटापा आजकल की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जिससे हर कोई परेशान है। इसलिए इन सब चीजों को देखते हुए जिम और फिटनेस सेंटर की बहुत ज्यादा जरूरत महसूस होती है और इसलिए जिम के बिजनेस में बहुत स्कोप भी है। अगर आप भी जिम या फिटनेस सेंटर चालू करने का सोच रहे हैं तो ये एक अच्छा बिजनेस ऑप्शन है जिसमें आप सफलता हासिल कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। क्या होता है फिटनेस सेंटर? सबसे पहले तो आप ये जान लें कि आखिर फिटनेस सेंटर क्या होता है। ऐसी जगह जहां आकर लोग किसी भी तरह की एक्सरसाइज करते हैं जो उन्हें फिट बनाती है, उसे ही फिटनेस सेंटर कहते हैं, जैसे जिम, योगा क्लास, एरोबिक्स आदि। gym बिजनेस के लिए जरूरी मशीनें। सामान्य जिम के लिए कम से कम 15 मशीनों की जरूरत होती है। जिम के लिए जिन मशीनों की जरूरत होती है उनमें treadmill, bench press, leg press, lat pull down, butterfly, pec deck, bench press, leg press, cable cross over, dip bar, preacher bench, sit up bench, 2 normal bench, yoga mat, skipping rope, rod, dumbbell, stand वगैरह। इसके अलावा आपको एसी, लाइट, म्यूजिक सिस्टम और इंटीरियर डेकोरेशन पर भी एक बार इन्वेस्ट करना होगा। इन्वेस्टमेंट कितना होगा? आपके बिजनेस का कुल निवेश आपके बिजनेस के साइज और लेवल पर निर्भर करता है। अगर आप अपना बिजनेस 2500 से 3000 स्क्वायर फीट के एरिया में चालू करना चाहते हैं तो आपको लगभग 70 से 80 लाख रुपए तक अपने बिजनेस में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। अगर आप इसे बड़े लेवल पर यानी 3000 से 3500 स्क्वायर फीट के एरिया में करना चाहते हैं तो आपको लगभग 80 से 90 लाख तक खर्च करना होगा। अगर आप इससे भी बड़ी जगह 3500 से 4000 स्क्वायर फीट में शुरुआत करना चाहते हैं तो आपका खर्चा बढ़कर लगभग 1 करोड़ तक हो सकता है। प्रॉफिट कितना होगा? जिम का प्रॉफिट उस लोकेलिटी पर निर्भर करता है जहां आपने जिम की शुरुआत की है। ये आपके जिम के कस्टमर्स और उनकी फीस पर भी निर्भर करता है। अगर आप अपने जिम में करीबन 70 से 80 लाख का इन्वेस्ट करते हैं तो आप सालाना इसमें लगभग 15 से 20 लाख की कमाई कर सकते हैं।
Fitness Business के लिए जरूरी रजिस्ट्रेशन और लाइसेंस। वैसे तो इस बिजनेस में किसी तरह के लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप बड़े लेवल पर इस बिजनेस को शुरू करना चाहते हैं तो आपको स्मॉल स्केल के अंडर रजिस्ट्रेशन कराना होगा। इसके अलावा जीएसटी रजिस्ट्रेशन कराना होगा और लोकल पुलिस से क्लियरेंस भी लेना होगा। ध्यान रखने वाली बातें। नंबर 1, जिम शुरू करने से पहले कुछ सावधानियां भी जरूरी हैं। जैसे सबसे पहले जिस जगह पर जिम खोलना हो उस जगह की पूरी जानकारी शॉप के मालिक से ले लें। कितनी मशीनें लगाई जा सकती हैं, क्योंकि इस बिजनेस में भारी भारी मशीनें लगाई जाती हैं। नंबर 2, जिम में आने वाले लोगों से उनका हेल्थ सर्टिफिकेट जरूर मांगे ताकि आपको उनकी मेडिकल जानकारी हो। हेल्थ सर्टिफिकेट कोई भी मान्यता प्राप्त डॉक्टर या अस्पताल जारी कर सकता है। नंबर 3, जिस मशीन की जानकारी ना हो उसके बारे में पहले पूरी जानकारी हासिल कर लें। तो ये थी Fitness Business की पूरी जानकारी। तो आज ही शुरू करें अपना खुद का Fitness Business. अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें और ऐसे ही और bijnes ideas के लिए कमेंट करके हमें जरूर बताएं। OkCredit, business okay है।